Seramik जो है वो आपका wastage of money है और उस coating से क्या फाइदा होगा कि आपकी गाड़ी पानी में लगती है अगर तो उसमें को रस्टिंग नहीं होगा अगर आपकी गाड़ी दो या तीन हथे continuous खड़ी है भी ना चले तो शायद उसमें प्रॉब्लम हो सकती है Hey friends, welcome back to the channel और जैसा आप सब जानते हैं हमारे पास है Tata Tiago 2022 model और उसको हो चुके हैं लगबग 3 महीने और 2500 किलोमेटर हम चला चुके हैं तो उसकी first service का time आया था और first service complete हो चुकी है उसके बारे मैं आपको detail में पताऊँगा कितना amount आया और क्या में को charges देने पड़े बड़े एक बहुत जरूरी चीज में आपके साथ share करना चाहता हूँ वो होती है जो added cause जो हमें बताते हैं उसके उपर चाहिए free service ही क्यों ना हो आपकी चाहिए first हो second हो third हो तो उसमें वो कुछ ना कुछ जैसा आपको पता ही है companies का कि वो कुछ ना कुछ आपको sell करने की कुशिश कर करते हैं तो उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा और कैसे उन चीज़ां से बचे उसके बारे में भी चलिए start करते हैं और वीडियो को skip मत करिएगा ठीक है बहुत जरूरी जानकारी है खासकर जो लोग अपनी first service यह second service है third service जो free service है उसके लिए जा रहे है ठीक है company जो हमे जो mention करती है हमें three service free मिलती है starting की तो जो पहली होती है वो around 1000 km पर होती है general check-up होता है उसमें कुषणी उसमें थोड़ा बार top of अगयरा जो भी होता है वो include होता है और washing और cleaning होती हो जारा कुषणी होता है और उसके बाद जो second service होती है वो 5000 से लेके और 7000 km पर होती है और जो added चीज़े बताएं वो मैं आपके साथ discuss कमना चाहता हूं तो सबसे पहली चीज जो उन्होंने बताई हमें वो थी anti-rust coating तो पहले मैं आपको बता दूँ anti-rust coating क्या होती है जो हमारा जो engine भी होता है नीचे से जो गाड़ी का जो lower part होता है उसमें क्या ये बोलते हैं कि भई उ उसमें ही चीज़ें हो के आती है प्लाट से अलग कमपनी पूरो से protection देती है नीचे से कि भई ऐसी कोई problem ना हो क्योंकि गाड़ी जब वैलेगी adverse weather condition में तो उसमें पानी लगेगा की चड़ लगेगा तो उसके लिए कमपनी पहले से प्रिपेर्ट रहती है ऐसा तो नहीं हो जो चीज़ें मुझे बिल्कुल वर्त नहीं लगी तो मैंने बिल्कुल मना कर दिया कि अभी नहीं है हमारा बंद कराने का तो आप इसे हटा दीज़े ठीक है पॉइंट नमबर टू जो चीज में आपसे कैसा शेयर करना चाहता हूं वह होती है डूर लूब्रिकेशन या फ पांच़़ किलोमेटर में शाहे जो रग पड़े पर जार किलोमेटर कुछ भी नहीं होता है गाड़ी के लिए उतनी जो लूब्रिकेशन होती हो नहीं गाड़ी में रहती है तो आपको अलग से नहीं करवानी है तो जब भी वह आपको मैंशन करेंगे उसमें तो आप प्ल प्रॉब्लम को अवर्ड करने के लिए कंपनी वाले बोलते हैं कि आप एक स्प्रे लगा लीजे तो उससे रैड जो है वो नहीं आएंगे पर सोचने वाली बात यह है कि अगर आपकी गाड़ी दो या तीन हफ्ते कंटीनियूस खड़ी है बिना चले तो शायद उसमें प्र इस चीज़ को अवर्ड करिए बशरत आपकी गाड़ी 15-20 दिन कंटीनियूस किस ऐसे जगर पर खड़ी है जहां पर रैट्स की प्रॉब्लम हो तो तब ही कराएं जो मैं आपके साथ डिसकस करना चाहता हूं वो है सेरमिक कोटिंग का देखे नहीं गाड़ी में मानता हूं क कई लोगों को यह होता है कि आपके गाड़ी में स्क्रैच पढ़ने होंगे तो यह वैसे भी पढ़ी जाएंगे और जो सेरमिक कोटिंग है वह बहुती ज्यादा एफिशेंट नहीं है स्क्रैच को रोपने में हाँ पीपीफ की बात अलग है पीपीफ कोटिंग अगर आपक आपको बिल्कुल मना करना है वह काफी कोस्ली चीज है और नई गाड़ी में अगर आप सेरमिक करा रहे है उससे बैटर रहे कि आप फोड़ा सा पैसा और जोड़के कुछ टाइम बात आप उसमें पीपीफ कराती है अगर आपको कराना ही है एक और चीज जो उन्होंने हमे अगर आपको लगता है तो आप इसे कंसेडर कर सकते हैं अगर आपको गाड़ी बहुत ही क्लीन चाहिए होगी तो आप इगवारे से कंसेडर कर सकते हैं लेने के लिए तो यह थे कुछ पॉइंट्स जो आपको शोरूम में जाते हुए धिहान रखने पढ़ेंगे ताकि जो माइनर सर्विस थी चैनल चैक अप था इसमें हमारा जो टाइम लगा वो था राउंड दो से तीन घंटे जो उनने बोला बट चार घंटे हम मानके चलिए चार घंटे को उनने लगाई लिये थे तो टाइम थोड़ा सा मुझे लगा कि जादा है क्योंकि हमारे गाड़ी पॉलिश वगेरा की ये और लुबिरिकेशन हो गया आपका तो ये और तीन-चार चीजे जोड़ी भी थी तो इसे मिला के उनने 1100 रुपे विल तो हमें सब कुछ करवा दिया था हमने का नहीं है रिग्वाइर्मेंट नहीं है इसमें बागी गलीनी वगेरा हमारे गर में ह और दूसरा जो चार्ज जो अराउंड 80 रुपीज का जो में लगा है वो इन्होंने कोई वाइपर में विंड्शिल फ्लुइड कोई बोगते हैं ये वो डालते हैं किसे बेटर क्लीनिंग होती है खैर वो भी मुझे मतलब वेस्टेज ऑफ मनी लगा बट पता नहीं क्यों मैंना नहीं कर पाया मैंने चेक भी नहीं करा था यह फ्लूइड जाते वे तो मैंने का कहीं खतमना हो जाया इसमें तो उस चकर में मैंने वो रहने दिया था तो सारा माउंट जोड़के 105 रूपीज हुआ था जो हमने पे करा तो बस यही था फर्स सर्विस का experience हमारा कोई चीज बता रहा है यह कई जग आपको force की जाएंगे कि सर आपको करवाना है पड़ेगा देखिए यह नहीं तो यह जागा पर उन्होंने ऐसे कोई मतलब आपको उपर force नहीं कर रहा है उन्होंने सिर्फ मेरे को बताया कि सर यह यह है और मैंने उनसे पूछ लिया जब जो लोग गोते हैं कि वही चोटी hatchback में मेरा 8000-9000 भी लाते हैं वह वह होते हैं जो शायद मना नहीं कर पाते हैं और या फिर वह होते हैं जो शायद उस टाइम उनको दिमाग नहीं चलता वह extra pay कर आते हैं पर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी I hope यह वीडियो आपको ठीक केर बबाई